टोबा टेक सिंग एग अल वाजब सी या गैर वाजब चलो फेर वी बुद्धी माना दे फैंसले मुताबक एदर उदर उच्छी पदर दियां कानफरंसा हुईया अते अंतनू पागलां दे तबादले लई एक दिन निश्चित हो गया चंगी तरा छान बीन कीती गई ओ मुसलमान पागल जिना दे संबंदी हिंदोस्तान विच ही सन उत्थे ही रैंड दिते गए बाकी जड़े बचे उननानू सरहाद उत्थे पेज दिता गया पाकिस्तान तो लगपग तमाम हिंदू सिख जा चुके सन इस वास्ते किसे नू रखन रखोन दा सवाल ही पैदा नहीं होया जिनने हिंदू सिख पागल सन सारे दे सारे बाडर उते पुचा देते गए ओधर दा पता नहीं परन्तू एदर लहौर दे पागल खाने जदों इस तबादले दी खबर पुझी ता बड़ी दिल्चस्प चर्चाहूं लगी एक मुसल्मान पागल जो बारा वर्यातों हर रोज बाकाइदा दिनाल जिमीदार पढ़दा सी उसने ज़ादा अपने एक मितर नो पुचिया मौलवी साब एक पाकिस्तान की हुंदा है ता हुने बड़े सोच विचार पिछों जवाब दिता हिंदोस्तान विचे कैसी था जित्थे उस तरे बढ़दे ने ए जवाब सुनके उस दा मितर संतुष्ट हो गया इसे तरह एक सिख पागल ने एक दूजे सिख पागलतों पुचिया सरदार जी सानू हिंदोस्तान क्यों पेजिया जा रहा है सानू ता उत्थों दी बोली नहीं ओंदी दूजा मुस्कुराया हा मैंनू ता हिंदोस्तोडो दी बोली ओंदी है हिंदोस्तानी बड़े शैतान आकड आकड फिरते हैं एक दिन होंदिया नहोंदिया एक मुसल्मान पागल ने पाकिस्तान जंदाबाद दानारा इनने जोर नाड बुलांद की था कि फर्शुते तिलक इड़ गया ते बिहोश हो गया कई पागल ऐसे वी सिगे जो पागल नहीं सन उना विच बहुती गिनती जेहे कातला दी सी जिनादे रिष्टेदारा ने अफसरानू कुझ दे दवा के पागल खाने पजवा देता सी कि ओ फाँसी दे फंदे तो बच जान एपागल कुझ कुझ समझ दे सन के हिंदोस्तान क्यों वंडिया गया है अते पाकिस्तान की है परंतू सही हादसें तो एवी बेखबर सन अखबारां तो उनानू कुझ पता नहीं सी लगदा अते पैरेदार सिपाही अनपड तिम्मूरख सन जिना दी गलबात तो भी ओक किसे नतीजे ते नहीं पहुंच सक दे सन उनानू केवल ना पता सी के एक आदमी मुहम्मद अली जिना है जिसनू काइदे आजम केंदेने उने मुसलमाना वास्ते एक वक्रा मुल्क बनाया है जिस दना पाकिस्तान है ये किते है इस दी पगॉलिक स्थिदी की है इस दे बारे ओकुझ नहीं जानते सन एही वज़ा है कि ओ सब पागल जिना दा दमाग पूरी तरह नहीं सही लिया इस पंबल पूसे विच पाए होई सन कि ओ पाकिस्तान विच ने जा हिंदोस्तान विच जे हिंदोस्तान विच ने ता पाकिस्तान के थे है थे जे पाकिस्तान विच ने ता एक इमें हो सकदा है कि ओ कुछ अर्शा पहला इत्थे ही रेंदे हुए हिंदुस्तान विच सन। एक पागल ता हिंदुस्तान ते पाकिस्तान पाकिस्तान ते हिंदुस्तान दे चकर विच कुछ अजेहा फसेया कि होर ज़्यादा पागल हो गया। चाडू दिनदियां दिनदियां ओ एक दिन रुख होते चड़ गया, पते टैन उते बैठके, दो केंटे लगा तार तकरीर करता रहा, जो पाकिस्तान अते हिंदुस्तान दे नाजुक मसले होते सी, सिपाहिया ने जद उन्हों हेठा उत्रन ले किया, ताँ होर होते चड़ ग आपने हिंदू सिख मित्रां दे गड़ मिलके रोन लगया। इस ख्याल नाळ उस दा दिल पार आया सी कि वो उसनू छड के हिंदूस्तान चले जानके। एक MSC पास रेडियो इंजीनियर जो मुसल्मान सी अथे दूजे पागलां तो बिलकुल अलग थलग बाग दीक खास पगडंडी हुते सारा दिन चुप चाप टैल दा रेंदा सी। ए तपदीली परगट होई कि उन्हें अपने सारे कपड़े उतार के दफे दार देहवाले कर देता। चनियोट देख मुसल्मान ने जो मुसलिम लीग दा सरगरम मेंबर रह चुकिया सी अथे देने विच पंदरां सोलां वेरां नहाया करदा सी एक दम एयादत छट देती। उदा नाम मुहम्मद अली सी सो उसने एक दिन अपने जंगले विच उइलान कर देता कि उन खराबा हो जावे दोहानों खतरनाक पागल करार देके अलग थलग बंद कर देता गया। लहौर दा एक नौजवान हिंदू वकील मुहब्बत विच असफल होके पागल हो गया सी। जदो उनने सुनेया कि अमरित सर हिंदूस्तान विच चलया गया है ता उननों बहुत दुखोया। अमरि सर दी एक हिंदू कुडी नाड उन मुहब्बत सी। जिसने उसनों ठुकरा देता पर दिवान गी दी हालत विच वी ओ कुडी नू नहीं पुलिया। ओ उना सारे हिंदू अते मुसलमान लीटरानू गणा देन डग पया जिनाने मिल मिला के हिंदूस्ता दे दो टुकडे करते तेने। अते ओ दी महबूबा हिंदूस्तानी बन गई है ते ओ पाकिस्तानी। जद तबादली दी गाल शुरू होई ता उस वकील नू कई पागला ने समझाया कि ओ दिल थोड़ा ना करे उसनू हिंदूस्तान पेजदता जावेगा। उसे हिंदूस पागल सनू उन्हानू जो दो पता लगया कि हिंदूस्तान नू अजाद करके अंग्रेज चले गएने था उन्हानू बड़ा सदमा लगया। ओ लोक लोक के कांटेयां बदी इस एहम मसले होते गल बात करते रहेंदे कि पागल खाने वेच हुन उन्हान दी हैसियत किस किसम जिसनू पागल खाने विच दाखल होयां पंदरा वरे हो चुके सनू हर वेले ओदे मुहों ए अजीब लफज सुनाई देंदे सनू आपड दगडगड एनैक्स दी बुद्धियाना दा मूंग की दाल आफ दी लाल टैनू ओना देनच सौंदा सी इतना रात नू पैरेदार भी नहीं सी बलके कदे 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 कांद दे नाल टेक लालें दा सी चतो पैर खड़ा रेंड करके उस दे पैर सुझ गए सन अते पिंजणियां भी फुल गईया सन मगर सरीरक तकलीफ दे बावजूद ओ लम्मा पैके अराम नहीं करता हिंदूस्तान पाकिस्तान दे पागला अपड़ दी गड़गड दी एनेक्स के बुधियाना के मूंग दी दाल ओफ पाकिस्तान गवर्मेंट परंतु बाद विच आफ दी पाकिस्तान दी था ओफ दी टोबा टेक सिंग गवर्मेंट नी लेली अते उन्हें दूजे पागला तो पुछना शुरू कर देता कि ऩ ряд वाला है किसे नूभी नी सी पता कि टोबा टेक सिंग पाकिस्तान विच है जा हिंदुस्तान विच जो दस्र दी कोशिश कर देंसानी ओप इस उलजन विच फस जानतेंसानी किस ही आलखोर्ट पहलेहे хват होंदा सी पर हुन सुने आए Dank कि पाकिस्तान विच है की पता है कि लहौर जो आज पाकिस्तान विच है कल हिंदुस्तान विच चलिया जावे जहां सारा हिंदुस्तान ही पाकिस्तान बन जावे अते एवी कौन छाती उते हाथ रख के कह सकता है कि हिंदुस्तान अते पाकिस्तान दोनों किसे दिन सिरे तो गायब हो जान इस सिख पागल दे केस चिदरे होके बहुत कट रह गय सन क्योंकि उन्होंदा कदे कदाईं सी इसलिए दाड़ी अते वाल आपस विच जम गय सन जिस करके उस दी शकल बड़ी प्यानक हो गई सी पर आदमी ने डर सी पंदरा वर्यां विच उसने कदे वी किसे नाल्चगडा फसाद नहीं कीता सी पागल खाने दे जो पुराने नौकर सन ओ दे बारे इनाक जानते सन कि टोबा टेक सिंग विच उस दी काफी जमीन सी चंगा खांदा पींदा जमीदार सी कि अचानक दिमाग हल गया ओ दे रिष्टेदार उनू लोहे दे मोटे मोटे संगला नालगबन के ले आए अथे पागल खाने दाखल करा गय महीने विच एक वेरा मुलाकात लई ओ लोक आंदे सन अदे उस दी सुख सांदा पता करके चले जांदे सन बड़ी देर तके सिलसला जारी रहा पर जदों पाकिस्तान, हिंदुस्तान दी गरबड शुरू होई ता उना दा उना जाना बंध हो गया ओदा नाम बिशन सिंग सी पर सारे जणे उसनू टोबा टेक सिंग केंदे सन ओनू एक कताई मालूम नई सी कि दिन केड़ा है, महीना केड़ा है जां किन्ने साल बीथ चुके ने परन्तु हर महीने जदोस्दे सके संबंदी उसनू मिलन वास्ते ओन वाले हुंदे ता उनू अपने आप पता लग जन्दा इसले यो दफेदार नू केंदा के मुलाका आता रही है उस दिन ओ मल मल के न होंदा बदनू ते खूब तेल सबन कसाया जन्दा अते वालां विच तेल लाके कंगा कर्दा अपने ओ कपड़े जो कदी वर्तदा नहीं सी कड़वा के पौंदा अते यो बन फब के मिलन वालेयां कोड जान्दा ओनू कुझ पुछ देताओ चुपरेंदा जान कदे कदाई आपड दी गड़गड दी अनैक्स दी बुधियाना दी मुंग दी दाल आफ दी लाल टैन के दन्दा ओदी एक कुड़ी सी जो हर महीने एक उंगली वददी वददी पंदरा वर्यांच मुट्यार हो गई सी बिशन सिंग उनू पछानदा ही नही सी ओ बच्ची सी उदों वी अपने आपनू देखके रोंदी सी मुट्यार होई तद्वी ओधी आखाँ जो हंजू वेंदेसन पाकिस्तान ते हिंदोस्तान दा किस्सा शिरू होया ता उन्हें दूजे पागला तो पुछना शिरू कर देता कि टो बट एक सिंग किते है ज़ा दूसनू तसली बक्ष जवाब ना मिलया उदी तो दिन प्रती दिन वद्धी गई होण उसदी लड़की मुलाकातनू वी नहीं ओंदी सी पहला ता उन्हें अपने आप पता लग जान्दा सी कि मिलन वाले आ रहे ने पर होण जिमें उदी दिल दी अवाज ही बंद हो गई सी जो उन्हों अपने आदे आउन जान्दी खबर दिया करती सी उदी बड़ी इच्छा सी कि उदी लोक उन्हों जो उस नाळ हम दर्दी पर गट कर दे सन अथे उदे वास्ते फल मिठाईयां अथे कपड़े लियों दे सन ओ और ताउना तो पुछ के कि टोबा टेक सिंग किते है ओ उन्हों पके तोरते दस जेन गे कि टोबा टेक सिंग पाकिस्तान विच है जा हिंदुस्तान विच ओधा ख्याल सी कि ओ टोबा टेक सिंग तो ही ओंदेने जित्थे ओधियां जमीना ने पागल खाने विच एक पागल जेहावी सी जो अपने आपनू खोदा कहनदा सी बिशन सिंग ने उस तों जदों एक दिन पुछेया कि टोबा टेक सिंग किते है पाकिस्तान विच है जा हिंदुस्तान विच ता उने अपनी आदत अनुसार ठाका मार के कह देता ओ ना पाकिस्तान विच है ना हिंदोस्तान विच है क्योंकि असी आजे तक हुकम ही नहीं देता बिशन सिंग ने उसनू खुदानू कई वार बड़ी मिन्नत अते आजजी नाल केहा कि ओ हुकम दे देवे तांकि चंजट मुके पर खुदा बहुत रुजिया होया सी क्योंकि ओने ओर बड़े रे हुकम देने सन एक दिन दुखी होके बिशन सिंग खुदानू टुटके पया आपट दी गरगर दी एनेक्स दी बुदियाना दी मौंग दी डाल आफ वाहिगुरुजी का खाल सा एंड वाहिगुरुजी दी फत है इस दा शायद मतलब सी कि तु मुसल्माना दा हुदा है सिखां दा हुदा हुदा ता जरूर मेरी सुनता तब आदले तो कुछी दिन पहला टोबा टेक सिंग दा एक मुसल्मान जो बिशन सिंग दा मित्तर सी मुलाकात ली आया मुसल्मान मित्तर पहला कदे नहीं आया सी जदों बिशन सिंग ने उसनों देखिया ता इक पासे हट गया फिर वापस जान लगा पर सिपाहियां ने उनु रोक लिया ये तेनू मिलना आया है, तेरा मितर फजलदीन है। बिशन सिंग ने फजलदीन नू एक नजर देखेया ते कुछ बड़ बड़ाउन लगा। फजलदीन ने अग्ये वद के उधे मोड़े उपर हाथ रखेया। मैं कई दिना तो सोच रहा सी कि तेनू मिला, पर वेली ना मिली। तेरे सा बाद में खैरियत नाल हिंदुस्तान चले गए सन। मित्थों जिननी मदद हो सकी मैं कीती है। तेरी ती रूप कौर। ओ बोल देयां बोल देयां रुक गया। बिशन सिंग कुछ याद कर लगया। ती रूप कौर। फजल दीन ने रुक के किया। हाँ, ओ, ओ, ओ भी ठीक ठाक है। उन्हा नाल ही चली गई सी। बिशन सिंग चुप रहा। फजल दीन ने फेर कहना शुरू कीता। उन्हा ने मैंनू किया सी कि तेरी खैर खैरियत पुछदा रहा। हुण मैं सुनेया तू हिंदुस्तान जा रहा है। पाई बलवीर सिंग अते पाई वदावा सिंग नू मेरा सलाम केना अते पैन अमरित कौर नुवी। पाई बलवीर सिंग नू केना की फजल दीन राजी खुशी है। दो बूरिया मैसा जो चट गय सी उना चो एक ने कटा दिता है। दूजी दे बिशन ने मरूंधियां दी पोटली लयके कोल खड़े सिपाही दे हवाले कर दिती ते फजल दीन नू पूछया तोबा टेक सिंग किते है। फजल दीन ने थोड़ा हेरान हों देया के हा। किते है? ओटरी है जिते सी? बिशन सिंग ने फिर पूछया पाकिस्तान विच है या हिंदोस्तान विच, हिंदोस्तान विच, नई, नई, पाकिस्तान विच, फजल दीन थोड़ा बोंदल जा गया, बिशन सिंग बुडबुड़ोंदा होया चला गया, ओपर्ड दी गडगड दी एनेक्स, दे बुधियाना दे मूंग दी दाल अफ दी पाकिस्तान एंड हिं आते तबादले दा दिन भी निश्चित हो गया। कईता बार इनी निकल दे सन। जो निकलन लई रजा मंध होंदे सन। उन्हानू संबालना मुश्किल हो जानता सी। क्योंकि उएद्दर उद्दर पाज उठ दे सन। जो नंगे सन। उन्हानू कपड़े पुआई जान दे। ता उन्हानू पाड़ पाड़ के अपने बदन तो लास उट दे, कोई गणा कड रहा है, कोई गा रहा है, कोज आपस विच चगड रहने, विलक रहने, कान पई अवाज सुनाई नहीं सी देंदी, पागल और तांदा शोर शिराबा अलग सी, अते ठांड एनी सक्त सी कि दांद वाज रहे सन, पागला दी बहु गिनती इस ब पाकिस्तान जंदाबाद अते पाकिस्तान मुर्दाबाद दे नारे ला रहे सन, दो तिन वार फसाद हुंदा हुंदा बचया, क्योंकि कई मुसलमाना अते सिखानू एन नारे सुनके तैश आगया सी, जद बिशन सिंग दी वारी आई तां वागा दे उस पार संबंदत उदा नाम रेजिस्टर विच दर्ज कर लगा तां उसने पुछया, टोबा टेक सिंग किते है, पाकिस्तान विच या हिंदुस्तान विच, संबंदत अफसर हसया, पाकिस्तान विच, एस उनके बिशन सिंग उछलके एक पास से हटया, अते दोड के अपने बाकी साथिया को जोर नालची कर लगया, अपर दी गडगड़ दी एनेक्स दी बुधियान दी मोंग दी दाल अफ दी टोबा टेक सिंग एड़ पाकिस्तान, उसनु बहुत समझाया गया, कि देखो, हुन टोबा टेक सिंग हिंदुस्तान चला गया है, जिन नहीं गया, ता बहुत जल्दी पेजदता जावेगा, पर ओना मन्या, जदो उनु जबरदस्ती दुझे पासे ले जान दी कोशिश कीती गई, ताओ विचकार एक थां इस टंग नाल अपनियां सुझीयां हुई यां टंगां उते खड़ा हो गया, जिमें उनु हुन होर कोई ताकत हिला नहीं सकेगी, अधिकलन तो पहला चुप चपी ते बिशन सिंग दे हलक विचों एक आसमान नूँ चीर दी चीक निकली, एदर उदर कई अफसर पजे आये, अते उना देखिया कि ओ आदमी जो पंदरा वर्यां तक दिन रात अपनियां टंगां उते खड़ा सी, मुद्दे मूँ पे आसी उदर कंडियालियां तारां दे पिछे हिंदोस्तान सी, एदर एहो जहियां तारां दे पिछे पाकिस्तान विचकार जमीन दे उस टुकडे उते, जिस दा कोई नाम नहीं सी, टोबा टेक सिंग पे आसी